दीपावली पर एक दिया शहीदों के नाम अलीपुर शहीद स्मारक में जलाया। देशभर में दीपावली का त्यौहार बड़ी ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। ऐसे में दीपावली के दिन एक दिया शहीदों के नाम भी अपने घर में जलाए या फिर किसी शहीद स्मारक में जाकर जरूर जलाएं। अलीपुर के शहीद स्मारक में शहीदों को नमन करते हुए एक दिया शहीदों के नाम जलाया गया। ऐसे में स्थानीय निवासी और समाजसेवी हरपाल ने सभी लोगों के साथ मिलकर शहीदों के नाम एक एक दीपक जलाया और साथ ही ही बताया कि हर साल इसी तरह अलीपुर में एक दिया शहीदों के नाम जलाया जाता है कि हर साल क्षेत्र के लोग वह जो देश के नाम शहीद हुए थे उनके परिवार वालों के साथ मिलकर एक दिया जलाते हैं। ऐसे में उनका कहना है कि हम क्षेत्र के सभी लोगों को यही बताते हैं और मैसेज देते देश के लोगों तक यही बात पहुंचाना चाहते हैं कि आप एक दिया शहीदों के नाम भी जरूर जलाएं, क्योंकि आज देश के जवानों की वजह से ही हम देश में दीपावली का त्यौहार मना पाते हैं। जिस वक्त लोग अपने घरों में धूमधाम से अपने परिवार के साथ दीपावली मना रहे होते हैं तो उसी समय देश का हर जवान बॉर्डर पर खड़ा होकर अपने ड्यूटी निभाता है और साथ ही यह अपने देश के लिए अपनी कुर्बानी भी दे देता है। ऐसे में एक दिया उनके नाम हर दीपावली पर सभी को जलाना चाहिए, साथ ही अन्य लोगों को भी यही मैसेज पहुंचाना चाहिए।
ये अलीपुर का वो शहीद स्मारक है जहाँ सैकड़ों शहीदों को जलते हुए कोल्हू में डाल दिया गया था और कहते हैं कि उसमें पेल दिया गया था। ये कढ़ा में, जलते हुए कढ़ा में डाल दिया गया था और कोल्हू में पेल दिया गया था। यहाँ पर हमारे क्षेत्र का अलीपुर जो गांव है, एक शहीदों का गांव है और यहाँ पर हम बहुत दिन से एक मांग कर रहे थे। आज यहाँ पे जो कार्यक्रम है वो शहीदों के नाम, शहीदों के नाम एक दिया। यहाँ पर हम बहुत साल से सभी साथी जला रहे हैं, अलीपुर के बहुत से व्यक्ति आए हुए हैं, ये सब जलाते हैं यहाँ पर एक दिया शहीदों के नाम। और यहाँ पर हम बहुत दिन से मांग कर रहे हैं एक शहीद संग्रहालय बनाने की, क्योंकि दिल्ली के अपना राज्य का कोई शहीद संग्रहालय विशेष तौर से नहीं है जिसमें दिल्ली के जो शहीद हुए हैं, जो व्यक्तियों ने कुर्बानी दी है, बलिदानी दी है, बलिदान दिया है, उनका कोई यहाँ पे स्मारक हो। ये बहुत दिन से मांग की जा रही है, लेकिन इसके ऊपर सरकार के द्वारा गौर नहीं किया जा रहा है। इसमें हम सरकार से फिर मांग करते हैं कि ऐसा एक स्मारक बनाया जाए। ये आज भी सब यहाँ पे आके आप ही लोगों ने यहाँ पे सबने इसको साफ किया है, इसकी व्यवस्था भी करेंगे, सरकार से प्रयास भी करेंगे।
ये आज ही नहीं चला, ये हर साल यहाँ पर दीपावली पर यहाँ के जो भी समाज सेवी है एक दिया शहीदों के लिए जलाते हैं।
सर, जो यहाँ पे नहीं आ सकते उसके लिए क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
जो नहीं आ सकते उनका कुछ किया नहीं जा सकता, वे लोग घर पर ही ठीक हैं, वे आएंगे भी नहीं, क्योंकि शहीदों के लिए समय निकालना हर किसी के बस के नहीं होता। कुछ ही लोग होते हैं समाज से जो निकल के बाहर आते हैं और जो उनका वक्त है वो बड़ा कीमती होता है, वे नहीं आएंगे यहाँ पर।
मैम, अपना नाम बता दीजिए एक बार।
सीमा राणा।
क्या कुछ कहना चाहेंगे आप एक दिया शहीदों का नाम?
मैं यही कहना चाहूँगी कि हमें खासकर महिलाओं को, अपने परिवार को, बच्चों को, सबको साथ लेके लाना चाहिए और बच्चों को प्रेरणा देनी चाहिए कि जिनकी वजह से आज बेटा तुम स्वतंत्र हो, उन शहीदों को जरूर नमन करना चाहिए, हर खुशी में हर उसमें याद रखना चाहिए।